नमस्कार दोस्तों, मैं हूं डॉक्टर दलबीर सिंह, आप देख रहे हैं YouTube channel quest India. दोस्तों आज हम बात करेंगे Assistant Professor की वैकेंसीज से रिलेटेड। दोस्तों दो यूनिवर्सिटी हैं बड़ी इंपॉर्टेंट हैं। पहली यूनिवर्सिटी है delhiuniversity और दूसरी है allahabaduniversity। और ये यूनिवर्सिटी कैंपस की बात मैं नहीं कर रहा हूं, जबकि यूनिवर्सिटी ऑफ दिल्ली के जो कॉलेज हैं उनके अंदर कुछ वैकेंसी आई है। इसी प्रकार से allahabaduniversity के कॉलेजेज हैं उनकी कुछ वैकेंसी आई है और ये वैकेंसी बड़ी इंपॉर्टेंट है। मतलब क्या है कि सबसे पहले इनकी नंबर ऑफ वैकेंसीज देखिएगा, 400 वैकेंसी आई है, लगभग 400 वैकेंसी की मैं बात कर रहा हूं। तो ये बड़ी इंपॉर्टेंट है। यदि आपकी थोड़ी सी इच्छा है, आप चाहत रखते हैं कि Assistant Professor बनना है, तो आपको तुरंत अप्लाई करना चाहिए। और यदि आपने पोस्ट ग्रेजुएशन किया है, नेट क्वालिफाई आपने किया है, तो किस लिए किया है? Assistant Professor के लिए ही किया है, तो आपको तुरंत यहाँ पे अप्लाई कर देना चाहिए। वीडियो को दोस्तों ज़्यादा लंबा नहीं खींचेंगे, क्योंकि जो आपका सिलेक्शन जो क्राइटेरिया होता है ना, किस प्रकार से आपके 100 पॉइंट स्केल है, उसके बारे में डिस्कस करने की कोई ज़रूरत नहीं है। लगभग सभी कैंडिडेट्स हमारे, हमारे जितने भी दोस्त हैं वो सब जानते हैं। फिर भी यदि आपको नहीं पता है तो उसके बारे में सेपरेट वीडियो बना देंगे, परंतु यहाँ पे मैं आपको बात बताऊंगा कि किस किस सब्जेक्ट के अंदर कौन सी वैकेंसी आई है, किस कॉलेज के अंदर कौन सी वैकेंसी है। तो आइए इसको पूरा देख लेते हैं और पूरा देखने के लिए आप बने रहिए हमारे साथ। दोस्तों एक बार फिर से आपका स्वागत है। सबसे पहले हम बात करेंगे हिंदू कॉलेज की। हिंदू कॉलेज की जो एडवर्टीजमेंट है वो आपके सामने स्क्रीन के ऊपर है। यहाँ पे स्टार्टिंग के अंदर कुछ गाइडलाइन दे रखी है, इस गाइडलाइन को आप ध्यान से देखिएगा। और यहाँ पे बता रखा है कि शॉर्ट लिस्टिंग के बारे में, और शॉर्ट लिस्टिंग 100 पॉइंट स्केल के ऊपर है। देखिए मैं यहाँ पे 6 कॉलेज आपको दिखाऊंगा। इन 6 के 6 कॉलेज के अंदर 100 पॉइंट स्केल पे ही आपका सिलेक्शन होगा। सबसे पहले तो ये इंपॉर्टेंट बात है, इसको आप याद रखिएगा। और उसके बाद में ये स्किल आपको नहीं पता कि शॉर्ट लिस्टिंग किस प्रकार से होती है, कैंडिडेट का इंटरव्यू कैसे होता है, कॉलेज के अंदर कितने मार्क्स Ph.D वगैरह के लगते हैं, तो आप कमेंट सेक्शन के अंदर बताइएगा। फर्दर इसके बारे में एक सेपरेट वीडियो बना देंगे। और बाकी जितनी भी वीडियो है ना उन सब के अंदर ये मैंने कवर किया है, तो मुझे नहीं लगता कि आपको इसके बारे में नॉलेज नहीं होगा, सबको नॉलेज इसके बारे में होना चाहिए। तो इसको थोड़ा सा स्किप करते हैं, क्योंकि बार-बार हर कॉलेज के बारे में बताएंगे तो आप भी थोड़ा सा इसके बारे में बोर हो जाएंगे। यहाँ पे मार्क्स अलग-अलग बता रखे हैं। ये है 100 पॉइंट स्केल, जिसको हम कहते हैं टोटल स्कोर होता है, जिसके अंदर एकेडमिक 84 पॉइंट होते हैं, रिसर्च पब्लिकेशन के 6 पॉइंट होते हैं और टीचिंग एक्सपीरियंस के मैक्सिमम 10 पॉइंट होते हैं। तो मैं इसको स्किप कर देता हूं जल्दी से। परंतु हिंदू कॉलेज के बारे में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टास्क है, इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो आपको जान लेना चाहिए। यहाँ पे क्या लिखा है कि यूनिवर्सिटी डिपार्टमेंट के अंदर जिस कैंडिडेट ने 65% से और कॉलेज के अंदर 50% से कम नंबर लिए हों उनको शॉर्ट लिस्ट नहीं किया जाएगा, इसलिए वो अप्लाई ना करें। तो ये इससे कम मार्क्स की बात है।
जैसे यूनिवर्सिटी डिपार्टमेंट में पैंसठ परसेंट और कॉलेज के अंदर फिफ्टी परसेंट की। पाँच परसेंट की यहाँ पे रिलैक्सेशन भी दे रखी है, जो कैंडिडेट शेड्यूल कास्ट से है, शेड्यूल ट्राइब से है या फिजिकल हैंडीकैप है उसके बारे में। नीचे चलते हैं, नीचे बाकी जनरल इंफॉर्मेशन है और यहाँ पे अब होती है मेन एडवर्टीजमेंट शुरू। यहाँ पे आप टोटल वैकेंसी को देखेंगे तो 69 वैकेंसी हैं। ये एडवर्टीजमेंट आया था हमारे सामने तेरह नौ दो हज़ार बाईस को, यानी कि एडवर्टीजमेंट आया था तेरह नौ दो हज़ार बाईस को। लास्ट डेट इसकी है अक्टूबर की एक तारीख है, यानी कि एक तारीख से पहले पहले आपको अप्लाई करना होगा। ईमेल एड्रेस है हिंदू कॉलेज का, हिंदू कॉलेज की वेबसाइट है, यदि आपको चाहिए तो ये इन्फॉर्मेशन भी आप देख सकते हैं। अब नीचे चलते हैं और वैकेंसी देखते हैं, जो 69 वैकेंसी है वो किस किस सब्जेक्ट के अंदर है, कौन कौन से सब्जेक्ट यहाँ पे कवर किए गए हैं। तो ये दे रखे हैं सब्जेक्ट। हालांकि सब्जेक्ट के अंदर आप देखोगे तो कम वैकेंसी हैं, जैसे ज़्यादा वैकेंसी वाले सब्जेक्ट यहाँ पे केमिस्ट्री हैं सात हैं, इंग्लिश के अंदर छः वैकेंसी हैं, फिजिक्स के अंदर हैं ग्यारह वैकेंसी। इसके बाद में आपको तीन तीन चार चार वैकेंसी देखने को मिलेंगी। आप इनको देख सकते हैं और अपने सब्जेक्ट को देख सकते हैं। इधर ये बाइफर्केशन दे रखा है, मतलब क्या है कि आपका किस प्रकार से रिजर्वेशन के हिसाब से आपकी सीट दे रखी है वो यहाँ पे बता रखी है। जनरल की तेईस हैं और बाकी इस प्रकार से यहाँ पे कमेंट्स कर रखी हैं। अब नीचे चलेंगे तो बाकी इसके अंदर कुछ खास है नहीं। दूसरी वैकेंसी पे चलते हैं और दूसरे कॉलेज पे हम चलते हैं। फिर उसके बाद में हमारे पास आता है जानकी देवी मेमोरियल कॉलेज। इसकी जो टोटल वैकेंसी है नाइन्टी फोर है। सिक्सटी नाइन वैकेंसी थी हिंदू कॉलेज के अंदर, परंतु जानकी देवी के अंदर ज़्यादा वैकेंसी है। यहाँ पे लास्ट डेट मेंशन कर रखी है अक्टूबर की सात तारीख, यानी कि सात दस दो हज़ार बाईस से पहले आपको ये अप्लाई यहाँ पे करना होगा। मैं जब रिकॉर्ड कर रहा हूँ तो आज तारीख हो गई है पच्चीस नौ दो हज़ार बाईस, यानी कि पच्चीस सितंबर। अब थोड़ा सा नीचे देखते हैं, बाकी काफ़ी अच्छे से साइन यहाँ पे कर रखे हैं प्रिंसिपल साहब ने, और स्टैंप भी बड़ी क्लियर और शानदार आ रखी है, यानी कि स्कैन जहाँ से किया गया है बड़ा शानदार है। अब नीचे चलेंगे, थोड़ा सा और है कि जानकी देवी मेमोरियल कॉलेज, यहाँ पे आप देखोगे तो इनकी सीट बता रखी है, टोटल सीट जो 94 हैं वो इस प्रकार से हैं। कॉमर्स के अंदर बेहद ज़्यादा वैकेंसी है, जो कि सत्रह वैकेंसी मेंशन कर रखी हैं। इकोनॉमिक्स और इंग्लिश के अंदर दस दस हैं, हिस्ट्री के अंदर तेरह वैकेंसी, मैथमेटिक्स के अंदर चौदह वैकेंसी, पॉलिटिकल साइंस के अंदर ग्यारह वैकेंसी हैं। तो काफ़ी वैकेंसी यहाँ पे दे रखी हैं, तो आप इसको नोट कर लें, आपके सब्जेक्ट में मेंशन कर लें कि यदि आपका सब्जेक्ट यहाँ पे कवर किया गया है तो। इसे नीचे चलेंगे तो फिर आपको जनरल कंडीशन यहाँ पे देखने को मिलेंगी, जो नॉर्मल सी कंडीशन है जिनको हम पहले भी कवर कर चुके हैं कि Ph.D. आपकी कैसे होनी चाहिए, 55% मार्क्स आपके होने चाहिए, नेट क्वालिफाई होना चाहिए वगैरह वगैरह। और आपका जो एक बात और इम्पोर्टेंट है यहाँ पे आई है कि फीस के बारे में, दिल्ली कॉलेज के जितने भी, delhiuniversity के जितने भी कॉलेज हैं उनके अंदर फीस है पाँच सौ रुपये।
और महिलाओं के लिए, शेड्यूल कास्ट कैंडिडेट के लिए, शेड्यूल ट्राइब के लिए, फिजिकल हैंडीकैप के लिए कोई भी फीस यहाँ पे नहीं है। इस बात को भी आप याद रखें। बाकी ये कंडीशन है और 100 पॉइंट स्केल दे रखा है कि किस प्रकार से आपका सिलेक्शन होगा, उसे आप देखना चाहें देख लें, परंतु ये सब के लिए कॉमन है और delhiuniversity में तो है ही कॉमन सब के लिए। ये क्या बता रखा है कि 65% यूनिवर्सिटी डिपार्टमेंट और 50% का कॉलेज के अंदर इन्होंने जानकी देवी ने भी मेंशन कर रखा है। अमूमन ये सब कॉलेज के अंदर नहीं है, परंतु जानकी देवी के अंदर भी ये मेंशन किया हुआ है, तो आप इसको भी याद रखें। फिर उसके बाद में चलते हैं नेक्स्ट कॉलेज पे, और नेक्स्ट कॉलेज हमारे सामने है रामलाल आनंद कॉलेज। रामलाल आनंद कॉलेज की लास्ट डेट आप देखोगे तो ये है अक्टूबर की 8 तारीख। अक्टूबर की 8 तारीख तक आपको अप्लाई यहाँ पे करना होगा। टोटल वैकेंसी यहाँ पे 73 है। तो 73 वैकेंसी के अंदर यदि आप डिपार्टमेंट वाइज देखोगे, सब्जेक्ट वाइज देखोगे तो कॉमर्स की 12 वैकेंसी हैं और उसके बाद में पॉलिटिकल साइंस की 8 हैं, मैथमेटिक्स की 8 हैं और कंप्यूटर साइंस की 7 हैं। बाकी आप सब देखोगे तो जैसे हिंदी की 7 और फिर उससे कम ही 2 4 वैकेंसी, 5 वैकेंसी इधर इस प्रकार से दे रखी हैं। बाइफर्केशन भी यहाँ पे दे रखा है, इसको भी आप देखना चाहें तो देख सकते हैं। रामलाल आनंद कॉलेज की और ज़्यादा इन्फॉर्मेशन यहाँ पे नहीं है, तो कोई ज़्यादा मतलब इसके देखने की ज़रूरत भी नहीं है क्योंकि मैंने उसको स्किप कर दिया है। उसके बाद में यदि आप देखोगे तो नेक्स्ट जो कॉलेज आता है हमारे सामने धौलाकुआं नई दिल्ली के ऊपर श्री वेंकटेश्वरा कॉलेज, और इस कॉलेज के अंदर आप वैकेंसी देखोगे, पहले इसकी लास्ट डेट हमें देख लेनी चाहिए कि लास्ट डेट है अक्टूबर की 10 तारीख है, यानी कि अक्टूबर की 10 तारीख से पहले आपको अप्लाई करना है। टोटल वैकेंसी की बात करें तो 133 वैकेंसी यहाँ पे हैं और ये दे रखी हैं डिपार्टमेंट वाइज वैकेंसी। इसके अंदर आपकी बोटनी की, केमिस्ट्री की, कॉमर्स की काफ़ी वैकेंसी है। जैसे बोटनी की 14 है, केमिस्ट्री की 18 है और कॉमर्स की 15 वैकेंसी है, मैथमेटिक्स की 10 वैकेंसी है, जूलॉजी की 14 है। बाकी इससे कम कम है, जैसे इंग्लिश की 8 है, इकोनॉमिक्स की 7 वैकेंसी है। अपने डिपार्टमेंट वाइज आप देख सकते हैं और बाइफर्केशन भी इधर दे रखा है, उसको भी आप देख सकते हैं। इसके बाद में नीचे यदि इस कॉलेज के बारे में आप देखोगे तो न्यूज़पेपर के अंदर जो उन्होंने कटिंग दी थी यानी कि एडवर्टीजमेंट दिया था वो मेंशन कर रखा है। ये इस प्रकार से ये जो येलो कर रखा है ये है एडवर्टीजमेंट जो न्यूज़पेपर के अंदर आई थी। यदि हम इसको नेक्स्ट पेज पे भी देखें तो भी आपको ये देखने को मिल जाएगी। तो दोस्तों ये थे यूनिवर्सिटी ऑफ दिल्ली के कॉलेज। इसके बाद में दो कॉलेज और हैं जो यूनिवर्सिटी ऑफ इलाहाबाद के अंदर आते हैं। यूनिवर्सिटी ऑफ इलाहाबाद के अंदर जो कॉलेज हैं उसके अंदर आप देखोगे तो 6 वैकेंसी दे रखी हैं ईश्वर शरण डिग्री कॉलेज के अंदर, और ये भी बड़ा इंपॉर्टेंट है कि आप इसको भी याद रखें कि ईश्वर शरण डिग्री कॉलेज है, वैकेंसी बेशक कम हो परंतु कॉलेज अच्छा है। इधर आप देखोगे तो नीचे इसका मेंशन कर रखा है इसके बारे में फीस, फीस इनकी काफ़ी ज़्यादा मिलेगी इलाहाबाद कॉलेज वालों की 2000 रुपये। और आप भी मुझे कमेंट सेक्शन के अंदर बताइएगा कि दिल्ली कॉलेज की फीस मिलती है 500 रुपये और यदि आप बात करें यूपी के allahabaduniversity के अंदर जो कॉलेज आते हैं उनकी फीस मिलती है दो दो हज़ार रुपये, ऐसा क्यों है? शेड्यूल कास्ट की एक हज़ार रुपये है, फीस वास्तव में ज़्यादा है यार, इतनी ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। और दिव्यांगजन के लिए, पीडब्ल्यूडी के लिए कोई भी फीस यहाँ पे नहीं है। इधर सब्जेक्ट की बात करोगे तो आपके डिपार्टमेंट की एक एक वैकेंसी यहाँ पे दे रखी है, जैसे कॉमर्स की है, हिंदी की है, मेडिवल और मॉडर्न हिस्ट्री की, पॉलिटिकल और फिलोसफी और संस्कृत की एक एक वैकेंसी यहाँ पे मेंशन कर रखी है। उसके बाद में जनरल इंस्ट्रक्शन दे रखी है कि जो आपको फॉर्म भरते समय काम आएंगी। और यहाँ पे कुछ मेंशन कर रखा है कि यदि एक से ज़्यादा फॉर्म आप अप्लाई करते हैं तो आपको सेपरेट एप्लीकेशन देनी पड़ेगी, सेपरेट फीस देनी पड़ेगी, मतलब चार हज़ार रुपये आपके लग जाएंगे यदि दो फॉर्म आप अप्लाई करते हैं। इसके बाद में जो एडवर्टीजमेंट मतलब न्यूज़पेपर के अंदर आई थी वो यहाँ पे मेंशन कर रखी है कि दस अक्टूबर इसकी लास्ट डेट है और नीचे भी इसी प्रकार से मेंशन कर रखा है। अगला कॉलेज हमारे सामने वो है राजेश्वरी टंडन महिला महाविद्यालय जो allahabaduniversity के अंदर है। इसकी वैकेंसी है टोटल बारह। यदि दोस्तों यहाँ पे फीस की बात आप करोगे तो वही दो हज़ार रुपये फीस दे रखी है। उसके बाद में और भी आपको देने पड़ेंगे पचास रुपये आपको पोस्टल चार्ज या फिर आप सर्विस चार्ज इसको कह सकते हैं, वो भी आपको देने पड़ेंगे। और इसमें आप जनरल कैंडिडेट हैं या ओबीसी से आते हैं तो आपको फीस इतनी ही देनी पड़ेगी। और शेड्यूल कास्ट और शेड्यूल ट्राइब के लिए एक हज़ार रुपये है, परंतु पचास रुपये सर्विस चार्ज का आपको फिर भी यहाँ पे देना पड़ेगा। लास्ट डेट के बारे में बता रखा है, कुछ ऑनलाइन एप्लीकेशन डालनी है तो किस प्रकार है। बाकी रूल और रेगुलेशन दे रखे हैं कि पचपन परसेंट मार्क्स आपके होने चाहिए, पाँच परसेंट की यहाँ पे छूट दे रखी है। यूजीसी रेगुलेशन दो हज़ार अट्ठारह के अनुसार आपका इस प्रकार से मतलब आप जो आपकी डिग्री है वो आपकी कंप्लीट होनी चाहिए। तो दोस्तों ये बाकी सारी चीज़ें इसके अंदर छोटी-छोटी सी मेंशन कर रखी हैं। यदि आप देखोगे राजेश्वरी टंडन महिला महाविद्यालय के बारे में किस प्रकार से वैकेंसी है तो यहाँ पे मेंशन कर रखी है के अंदर और म्यूजिक के अंदर यहाँ पे इस प्रकार से वैकेंसी दे रखी है। तो ये जीरो जीरो है क्योंकि यहाँ पे रिजर्वेशन और बाइफर्केशन में अलग है। टोटल वैकेंसी की बात करोगे तो बारह वैकेंसी है और ये अलग-अलग इस प्रकार से दे रखी हैं। बाकी दोस्तों इसके अंदर जनरल सी कंडीशन है, कोई नई बात इसके अंदर देखने के लिए नहीं मिलेगी।
दोस्तों लास्ट में मैं आपसे कहना चाहूँगा कि चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें, इसी के साथ में वीडियो को आप शेयर भी कर दें, बड़ा अच्छा रहेगा। और दोस्तों कोई भी आपका क्वेश्चन है कमेंट सेक्शन के अंदर लिखिएगा। हमारा इंस्टाग्राम चैनल है, टेलीग्राम चैनल है, उसको फॉलो कीजिएगा। उस पर कोई भी क्वेश्चन आप पूछते हैं तो जनरली इसको जवाब देने की कोशिश हम करते हैं। मैं मिलता हूं आपको अगले वीडियो में, तब तक दीजिएगा इजाज़त। बहुत बहुत आपका धन्यवाद।